नमस्कार। कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक का प्रश्न नौ बच्चों आज हम करने जा रहे हैं। यदि Q जिसके निर्देशांक है ज़ीरो कोमा वन, बिंदुओं P और R इनके निर्देशांक हमें दिए हुए हैं, से समदूरस्थ है यानी बराबर दूरी पर है। तो देखिए ये बिंदु एक Q है, दो बिंदु हैं P और R, ये दोनों से बराबर दूरी पर है, यानी जितना पी क्यू है उतना ही क्यू आर है। ठीक है बच्चों, तो x के मान ज्ञात कीजिए। देखिए Q के जो निर्देशांक हमें दिए हैं वो दिए हैं ज़ीरो कोमा वन, P के जो निर्देशांक हमें दिए हैं वो दिए हैं पाँच कोमा माइनस तीन, और R के जो निर्देशांक है वो है x, छः। ठीक है, तो दूरी सूत्र के अनुसार ये इसका हल यहाँ से शुरू हो रहा है। दूरी सूत्र के अनुसार दूरी किसके बराबर होती है? Root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। दूरी इसके बराबर होती है, ये हमने पहले भी बच्चों पढ़ा है। ठीक है, तो हम पी क्यू और क्यू आर, क्योंकि पी क्यू और क्यू बिंदु पी से और आर से बराबर दूरी पर है, इसका मतलब जितना पी क्यू होगा उतना ही क्यू आर होगा। पी क्यू बराबर है क्यू आर के, तो दूरी सूत्र के अनुसार हम पी क्यू भी निकालेंगे और क्यू आर भी निकालेंगे। <clears throat> देखिए पी क्यू, पी क्यू दूरी के लिए x two minus x one का होल स्क्वायर यानी पाँच माइनस ज़ीरो का whole square plus y two जो कि है माइनस तीन माइनस वन का होल स्क्वायर, है ना बच्चों। आशा करता हूँ अभी तक दूरी सूत्र तो आपको अच्छे से याद हो गया होगा। Y two minus y one, देखिए वाई टू दूसरे बिंदु में ये है वाई टू और ये है पीछे वाला होता है वाई का कोऑर्डिनेट, आगे वाला होता है एक्स का कोऑर्डिनेट। तो वाई टू माइनस तीन माइनस फार्मूले से और यहाँ से है वन, इनका होल स्क्वायर। ये किसके बराबर होगा? क्यू आर के। अब क्यू आर दूरी देखते हैं, x two minus x one, x minus zero का होल स्क्वायर माइनस ज़ीरो का whole square plus y two minus y one, छः माइनस एक का होल स्क्वायर Whole square. तो आइए अब इसे हल करें। रूट पाँच में से ज़ीरो गया पाँच, पाँच का होल स्क्वायर प्लस माइनस तीन माइनस एक, ये होता है माइनस चार, माइनस माइनस प्लस तीन और एक चार, साइन माइनस का का होल स्क्वायर बराबर यहाँ से ये हो जाएगा रूट एक्स में से ज़ीरो माइनस किया एक्स, तो एक्स का स्क्वायर प्लस छः माइनस एक होता है पाँच, तो पाँच का स्क्वायर। अब इन दोनों साइडों का हम स्क्वायरिंग कर देंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, उससे क्या होता है, रूट कट जाता है। हमने पहले भी ऐसे प्रश्न किए हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो देखिए स्क्वायर करेंगे तो रूट का स्क्वायर हो जाएगा, उससे रूट खत्म, रूट का स्क्वायर मतलब रूट खत्म। तो ये आ गया पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर सोलह बराबर, यहाँ से आ गया रूट का स्क्वायर खत्म, एक्स स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। ठीक है बच्चों, इससे क्या होगा, ये पच्चीस है, ये पच्चीस कट जाएगा, या दूसरे शब्दों में ये पच्चीस उधर आके माइनस होगा तो पच्चीस में से पच्चीस माइनस होके ज़ीरो हो जाएगा। तो अब एक्स स्क्वायर आ गया है सोलह, तो एक्स कितना होगा, एक्स होगा सोलह का रूट, जो कि होता है प्लस या माइनस चार, प्लस चार भी हो सकता है, माइनस चार भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, इसका मतलब क्या है कि x की दो वैल्यूज आई हैं। पहली वैल्यू आई है x बराबर चार, दूसरी वैल्यू आई है x बराबर माइनस चार। ये x की दो वैल्यूज हैं, याद रखना, क्योंकि प्लस चार का स्क्वायर भी सोलह होगा, माइनस चार का स्क्वायर भी सोलह होता है। ये x के दो मान आ गए। हमें उन्होंने बोला था x के मान ज्ञात कीजिए, तो हमने x के मान ज्ञात कर दिए हैं, परंतु साथ ही साथ हमें कहा गया है दूरियाँ क्यू आर और पी आर भी ज्ञात करो। <coughs> दूरियाँ क्यू आर और पी आर, तो देखते हैं क्यू आर किसके बराबर होगा, ये हमने निकाला था Q R Q R Q R. Q R किसके बराबर आया था, रूट एक्स स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर, यही आया था ना बच्चों, एक्स स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर।
ठीक है बच्चों, तो देखिए यहाँ से x का स्क्वायर, x कितना है माइनस चार, तो माइनस चार का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। ये आ गया माइनस चार का स्क्वायर सोलह प्लस पच्चीस, सोलह प्लस पच्चीस होता है इकतालीस। रूट के अंदर इकतालीस का रूट निकल नहीं सकता, इसका मतलब क्यू आर की दूरी आ गई रूट इकतालीस। इसी प्रकार से हम पी आर दूरी निकालेंगे। पी आर आपस में जॉइंट नहीं है, इस दूरी को निकालने के लिए हम इसको ज्वाइन करते हैं। देखिए ये, अब पी आर <clears throat> दूरी के लिए देखिए X two minus X one, दूरी सूत्र X two minus X one यानी एक्स माइनस पाँच का square plus Y two minus Y one, Y two है छः, वाई वन है माइनस तीन, तो ये हो जाएगा छः माइनस माइनस तीन। ये दो माइनस क्यों आए, एक माइनस फार्मूले से आया X two minus X one वाले फार्मूले से, Y two minus Y one वाले फार्मूले से, और एक माइनस ये तीन के साथ है, तो इनको जो जोड़ने के लिए अलग से एक ब्रैकेट और इसके बाहर फ्लावर ब्रैकेट, इसका स्क्वायर। इसे हम हल करते हैं। देखिए x कितना आया था माइनस चार, तो ये आ गया माइनस चार, x की जगह लिखा माइनस चार, आगे है माइनस पाँच, उसका स्क्वायर प्लस छः, माइनस इंटू माइनस होता है प्लस, छः प्लस तीन नौ, यानी नौ का स्क्वायर। <clears throat> इसे हम हल करते हैं, माइनस चार माइनस पाँच, माइनस माइनस प्लस, पाँच और चार नौ, नौ का स्क्वायर हो गया इक्यासी प्लस नौ का स्क्वायर यहाँ भी हो गया इक्यासी। ठीक है बच्चों, इक्यासी प्लस इक्यासी हम प्लस करते हैं तो ये बन जाएगा एक सौ बासठ। एक सौ बासठ का यदि हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो वो होगा दो गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन। ये आप करके देख सकते हो एक सौ बासठ को। मैंने कैसे निकाला पता है, इक्यासी प्लस इक्यासी होता है इक्यासी गुना दो, है ना, तो दो गुना इक्यासी होता है नौ गुना नौ, नौ मतलब तीन गुना तीन और नौ मतलब तीन गुना तीन। इस प्रकार से मैंने इसका अभाज्य गुणन खंडन जुबानी निकाल दिया है। अब आप देखेंगे इन तीन में से एक तीन रूट के बाहर आ जाएगा, इन तीन में से एक और तीन रूट के बाहर आ जाएगा, अंदर बच गया रूट दो, यानी ये आ गया तीन गुना तीन नौ रूट दो। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से आप देख सकते हैं हमसे क्या क्या पूछा गया था। X के मान ज्ञात कीजिए, x का मान आया चार माइनस चार। उसके बाद हमसे पूछा गया था दूरियां क्यू आर और पी आर ज्ञात कीजिए, तो दूरी क्यू आर ये हमने ज्ञात कर दी है और दूरी पी आर हमने ये ज्ञात कर दी है नौ रूट दो। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। मैंने पूरा प्रयास किया अलग अलग तरह के कलर्स यूज़ करके आपको हर चीज़ समझाने में। तो यदि आपको इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को भी समझना हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बाकी वीडियोस को आप वहां पर देख सकते हैं। धन्यवाद।